अगर तुम में और तुमारे अब्बा में दम है तो मेसेज में लिखे तमाम तत्यों में से सिर्फ एक तत्य को सही सावित करके बताओ फिर किसी की नौकरी को चीनने की बात करना और नौकरी चीनने वाले तुम होते भी कौन हो या देश भारत के बाउसंक्यक समाज दरिक आदवासिक और पिछलों का है ये मत भूलो के इस देश में कमी तुमारे बुर्गे दीख मांगने आयते अगर भूल गए हो तो डाक्टर जबाला ने दो दिस्कवरी ओप इठिया पड़ दिना तुमारा सारा भूर्थ को दो मिनट में उतर जाएगा इसमें जातवादियों द्वारा बहुजन अधिकारियों को बनाया जा रहा है निसाना सच्चाई सामने आने पर क्यों तिल मिलाए जादिवादी बुल्डे दरित अबसर को क्यों मांगनी पड़ी मापी और है वो लोग जो बहुजनों की नौगरी के पीछे हाद होकर पड़े हैं यह वीडियों हर जाग्रूप और विक्यार पर वरोसा रखने वाले प्यक्तियों के लिए अत्यान महत्पूर है इसलिए आप सभी से निवेदर है कि वीडियों को अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा से शेयर करके चेनल को संस्क्राइब जलू करते हैं नमस्कार मैं प्रज मोहन और आप देखने हैं जनिता वाले हैं हमारे देश में एक कहावत कापी प्रसिद्ध है जिसकी लाटी उसकी बैस इस कहावत की प्रसिद्ध कोई हवा हवाई नहीं है बले कि इस कहावत का हमारे देनिक जीवन में कई बार प्रियोग होता है जिस ग साधन होते हैं। उस ब्यक्ति द्वारा कही गई बात कब सही और कब गलत होती है। यह सब सत्ता संसाधनों पर काविज ब्यक्ति पर निर्वर करता है। आद्वासी R.A.S. अधिकारी केसरलाल मीना द्वारा जो के उद्धोग विवाग के संयुक्त सच्व हैं इनसे R.A.S. ओफिसियल नामक वाट्सेप गुरुप में एक मैसेज फॉरवर्ड हो जाता है जिसमें ब्रामनों की पोप लीला का खुलासा किया गया है इस मैसेज से इ मरकास करने की मांग करते हैं जो लोग हनवान जी को हमेशा बानर बताने का बादा करते हैं कभी-कभी उनकी विचारधारा के मुक्यमंत्री भी यानि कि योगियातनार अनुमान जी को दलित बता देते हैं तब इनकी कोई भावनाएं आहत नहीं होती लेकिन इस अधिकारी केसलाल मीना की बरकास्तगी की मांग करने लगते हैं इस पूरे मामले पर कथित उची जातवालों का क्या कहना है ये भी हम आपको बता देते हैं देनिक बासकर अकवार में छपी रिपोर्ट के अनसार राजिस्तान विप्र कल्यान बोर्ड के अध्यच मैसर्मा का क कहना है कि जिम्मेदार पद पर बैटे ब्यक्त समाज को तोड़ने की बात कर रहा है सरकार ऐसे अपसर के खिलाब कड़ी कारवाई करें देनिक बासकर की रिपोर्ट में आगे और क्या लिखा है यह पहलू भी हम पहले जान लेते हैं तो उसके बाद इस पर विस्तार से बा मानने पर मज़ूर किया है और हमने चाहे ना चाहे मान लिया आखर क्यों क्यों कि तुमने हमारे सोचने समझने जानने की तागत यानि कि सिच्चा तरक गुद्धी और बिग्र्यान हम से चीन लिया और हमें अन्दा बना दिया आज हमारी आखें खुल चुकी हैं, हमारे पास आज ताकत है, फुले साहू पेरियार अम्बेड कर विचारधारा की, उनके सिद्धानतों की, कलम की ताकत है, इसलिए आज मैं कालविंकताओं को मानने के बजाए सक जाना चाहता हूँ, तारकिक सवाल है कि आज तक जो ब्राम से ये मनवादी तिल मिलाए हूँ हुए है, तो साथ ही आपको बता दें, इसमें लिखा है कि ब्रामणों ने बोला, बिना पंक के बंदर उड़ गया, हमने माल लिया, ब्रामणों ने बोला, बंदर ने उड़कर आ के विसाल बोले, यानि कि सूरिक को खा लिया, हमने बोला ठीक है, ब्रामणों ने बोला, हनुमान कान से पैदा हो गए, हमने यह भी माल लिया, ब्रामणों ने एक बंदर से सोने की लंका को जलवा दिया, यानि कि दातों के महल को जलवा दिया, हमने माल लिया, ब्रामणों ने बोला, प्रत्वी गाय के सीम पट की है, हमने यह भी म लिया ब्रामणों ने बोला प्रत्वी सेसनाग के भनपट की है हमने बोला ठीक है ब्रामणों ने बोला ब्रामण ब्रह्मा के मुँझ से निकला है इसलिए स्रेष्ट है हमने बोला ठीक है इसके अलावा ऐसे ही तर्क करने के और भी बिंदु लिखे हैं जो आप हमारी स्क्री से यह मैंसे आया था मैं ग्लीट कर रहा था कि गलती से फॉरवड हो गया दूसरे अपसरों की आपत्ती के बाद 20 मिनट बाद मैंसे ग्लीट कर दिया गया तो साथियों यह था पूरा मामला हमने इस मामले के हर पहलू से आपको अगवत कराने की कोशिस की है लेकिन बड़ा रहे हैं मैं भी उनके साथ मीना को बरकास करने की मांग करने लगूंगा सिर्फ वो मैसेज में लिखे एक तत्य को गलत सावित करके बताते हैं हद हो गई तुम अपने फायदे के लिए जो कोपलीला रचोबो सब ठीक है अगर कोई अधिकारी या ब्यक्त देश के विकास औ होकर पढ़ जाते हो सीधे से क्यों नहीं कह देते की तुम्हें जनमजाद से भीक मांगने की आदत पढ़ गई है तुमारी निठलली कौम पर मैनत नहीं होता है तुम हमेसा मैनत का सूलोगों के हभ चीनने पर ही अधिकार भी रोग नहीं पा रहे हो सिर्फ इसी बात का दर्द तुमारे पेट में हमेशा बना रहता है जब संबंदित अधिकारी ने कह दिया के गलती से फॉरवर्ड हो गया है मैसेज फिर क्यों नौकरी के पीछे पड़े हो तुमारे अबबा तो सबके साथ सबके विकास की बात करते हैं क्या दिन प्रति इसी प्रकार से दलित आधवासी और पिछडों का सोशन करना ही सबका साथ सबका विकास है इसका जवाब भी हमारी सरकारे ने तो अच्छा होगा अगर तुम में और तुमारे अबबा में दम है तो मैसेज में लिखे तमाम तत्यों में से सिर्फ एक तत्य को सही साबित करके बताओ फिर किसी की नौकरी को चीनने की बात करना और नौकरी चीनने वाले तुम होते भी कौन हो यह देश भारत के बहुसंक्यक समाज दलित आदवासी और पिछणों का है यह मत भूलो कि इस देश में कभी तुमारे पुरके भीक मांगने आये थे अगर भूल गए हो तो डाक्टर जवाला नेरू की दिस्कवरी ओप इंडिया पढ़ लेना तुमारा सारा भूत दो मिनट में उतर जाएगा इस देश के बहुजनों की नौकरी चीनने और मांसिक रूप से प्रताडित करने का ख्याल अपने मन में भी भूल कर मत पाल लेना पूरे देश का बहुजन समाज एक साथ खड़ाऊंगा है मैसेज में फुले साहूद पेरियर अंबिडकर का साथ साथ जिकर है अगर हकीकत में तुम मेरिकदारी हो तो पहले हमारे महापुरसों फुले साहूद पेरियर अंबिडकर की बातों को गर्द सावित करके बताओ बनना तरक का फुतरक तो कोई भी कर सकता है देश में माता बहनों की इज़त सरयाम नीलाम की जा रही है और तुमारे जैसी नीज सोच के लोग बलतकार जैसे अपरादियों को पहले तो सजा माप करते हैं फिर संसकारी कहते हैं और इस सबसे मन नहीं बरता तो फूल मालाओं से स्वागत करके इन बलतकारियों की जैजयकार करते हैं ऐसे मौकों पर तुमारी भावनाय आहत क्यों नहीं होती हैं जब माता बहनों की देश बर में आबरू यूटने के मामले आते हैं कव न तो तुमारी और न तुमारी कालबनिक भगवान की किसी की भी भावनाय आहत नहीं होती हैं और वैसे भी इस पूरे मामले में बाबा साब डाक्टर अम्बेड कर द्वारा लिखे गए कानून का सहारा क्यों ले रहे हैं सुनाओ अपनी फर्याद अपने भगवान को जिन्होंने सौने की लंका को जला कर भस्त कर दिया सूरज को मुह में निगल लिया और नजाने क्या-क्या लीला दिकाई राजिस्तान विप्र कल्यान बोर्ड के चेयर में महेश सर्मा कह रहे हैं कि इतनी जिम्मेदारे वाली पद पर रहते हुए इस तरह के बयान या मैसेज पॉर्वर्ड नहीं करना चाहिए तो मैं अधिक साब से पूछना चाहता हूँ जब आपके गली मौले के एक चुट्याई नेता से लेकर देश के मुक्यमंत्री प्रदान मंत्री तग देश को बाटने और नपरत की बात करते हैं तब आप किस कौने में उर जाते हो ये भी हमें बताईए जब आपके डॉक्टर से लेकर के सांटिष्ट तग देश में अंध्विस्वास पहलाने का काम करते हैं तब आप ऐसे बयान क्यों नहीं धेटे हैं तब ऐसे मामलों को क्यों नहीं उठाते हैं आपने देखा होगा किस प्रकार से मंगलयान की अस्पलता पर इस रो के मुकिया किस प्रकार से मौदी के साथ गले में हाट डाल कर रोते हैं आसु बहाते हैं इन बातों का देश की जंता पर कोई प्रवाव नहीं पड़ता है इसको भी जराइस पश्ट कर दीजिए तो साथ ही आपको बता दें कि ये पाकंडियों की मानसिक्ता को आपको समझना होगा जो ये कहें उनके अनुसार अगर बात सही है तो सही है अगर इनके इसाब से सही न करना ना भूले नमस्कार